हेलो धृन तो कैसे हो आप सभी लोग I hope आप लोग बढया हो गे और आप सभी लोगों को बढ़िया होना भी चाहिए तो फटाक से लाइक समृषचारे हो चैनल पर कमेंट कर दो वीडियो पर कमेंट कर दो स्क्राइब करो यार तो थोड़ा सा यूटूब के अलिगोरिधम में अपन सामेल हूँ ऐसा लग रहा यूटूब भूलता जा रहा है कि 3N नोबल करके भी कोई है तो का इसे 3N फैमिली डूब जाएगी वे तो देखाओ अपनी पावर याद करो अपनी पावर को तुम लोग और आजाओ चलते हैं सभी लोग सीधा ही पिछले एपिसोड पे पिछले एपिसोड क्या था जहां हमने देखा हुआ होता है कि जो यान एमोर्टर लेबल के पहले बंदे को पेलने के बाद पहुँच गया होता है कल्टिवेशन करने के लिए जहां आख बंद करके फुल च कर रहा होता है जिसके बाद जब जो यान आके खोलता है तो वह चिलात हुए कहता है फाइव विलियन मतला फाइव हैंडेड मिलियन कोई और ऐसे तुम्हें नायनी स्टार पर बहुत जल्दी पहुँच जाऊंगा दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कुछ लड़कियों के ची जो यान और यह जो बंदा होता है दोनों खड़े हो जाते हैं इससे उम्मीद नहीं थी कि जो यान ऐसा ठटकी भी होगा तब ही अचाना कि जब उन लड़कियों के कपड़े फाड़े जाते तो यान कहता है चल यार क्या खड़ा हुआ है दुनिया हमें क्या कहेगी समाज ह हमें क्या कहेगा कि दो लड़कियों की 12 लोग इजजत लूट रहे थे हम खड़े हुए थे चल जो देखकर वंदा कहता क्या करना है उनसे इस्टोरीजिंग छीननी है जो देखकर यह बंदा तुरंती हरान होते हैं तो बचानी के लिए बोलेगा तो इस्टोरीजिंग छीन बताता हूं जन दोड़ा दोड़ा के मारता है भाई इसे घोड़ा बना बना के लड़का है तो घोड़ी नहीं बना सकता है तो घोड़ा बना के मार रहा होता है जो देखकर यह बंदा भी जान के साथ आखिरकर ब्लड सैक्रिफाइस का जो एग्रिमेंट होता है वो साइन क कहते हैं यह कौन है तब ही एंप्रेस कहती ही मैं उसकी पत्मी हूँ जो देखा है इस बंदे का मन कर रहा हूँ तो कि जयान को मार दे लेकिन वह ऐसा नहीं कर सकता था चुप-चप जयान को फॉलो करने के लाब एपिसोड मैं नहीं एंड किया था तो यह एपिसोड होता है ज जब को एगनौर दूसरी तरह एपिसोड की स्टैटिटिंग में जयानने कि वह लेंगा होँए तो इसकी जो औरीजन को पावर में तेजी से सुधार हुआ था और उसकी बॉडी के अंदर डेमाणिक एनरजी भी तेजी से बढ़ती जा रही थी जस्से जो यहान का जो बेहवियर होता है वो थोड़ा सा चिड़ चिड़ा और वाइल्ड होता जा रहा होता है लेकिन इसके बाद भी जोएन ने अब तक अपने दिमाग को नहीं खोया था कम से कम यू तू और सेंजू के साथ जोएन ने इन दौनों को मारने का उपसन चूज नहीं किया था बलकि इन अपने साथ रखने का फेसला किया था हाला कि जोएन के लिए दो मॉटल लेबल के बंदों को मारना मुस्किल काम नहीं था लेकिन जोएन जानता था कि इने मारना कोई जरूरी काम नहीं लेकिन ये जोयान के काम बहुत आ सकते थे और अपना काम बनता भाड में जाए जनता जोयान का यही नारा था क्योंकि ये जोयान की नेक्ट फाइट में काफी मदद कर सकते थे साथी जगे में इंटा होने के बाद जोयान को एहसास हुआ था इसलिए यौंग हे यहाँ पे एक possible enemy हो सकता है लेकिन ये निश्चित नहीं है कि वो action लेगा भी या नहीं क्योंकि दूसरे birds में हो सकता है कि वो यहाँ पर छुपने के option को choose करे और जोयान को मारने के लिए एक अच्छे मौके का इंतजार करे हाला कि जोयान इस चीज को confirm नहीं कर सकता कि यौंगे की अलाबा उससे और कौन कौन से person है जो अपनी target list में रखते है और इन में से वो दो बंदे हो सकते हैं जो कि ताइक सूग बलेट से थे जोन्होंने white god armor पहन रखा था बले ही सेनेकसी और ताइक सू वर्ड के अंदर ही fight हो जाए लेकिन अगर जोयान ताइक सू वर्ड के strong लोगों को खादम कर सकता है तो ये ताइक सू की power को कमजोर करने जैसा ही माना जा सकता था जिससे जोयान को काफी great चीज़े मिल सकती है जो कि अक्सर देखने में कापी जारा normal लगती है हाला कि जोयान के साथ impressed थी लेकिन जोयान अगर अपनी power के साथ इस problem को solve करना चाहता है तो अब जोयान के पार पहले से ही दो immortal level के बंदे हैं तो अपनी power के अलाबा इस तरीके की जगे पर strong बंदने के लिए जोयान को अपने आसपास की power को भी strong करना होगा बेसक इसके अलाब़ जोयान यहाँ पर आने का उसका असली मकसद अपनी ताकत को बहतर बनाना है अगर जोयान के पास 90 star fighting guard में half step है और या फिर वो 90 star पर breakthrough कर लेता है तो फिर immortal level की जो distance से वो और कम हो जाएगी और जोयान को जल से जल इस distance को ही तो कम करना था साथ ही time तेजी से बीचता जा रहा होता है और इस time पर जोयान ने पाय था कि 500 साल बीच चुके हैं लेकिन heaven human mansion के अंदर कुई जून उसकी memory तेजी से कम होती जा रही थी हालकि इस situation में जोयन कोई ज्यादा मदद तो नहीं कर सकता था लेकिन काफी alert था जोयन यही सोच रहा होता है कि क्या यह possible हो सकता है कि कुई जून ने कुछ अजीब खोज लिया हो यह फिर हो सकता है कि दो words के बीच के distance के कारण जो contact या connection है वो भीख होता जा रहा हो लेकिन कुई जून से प्राप्त नई memory के according heaven human mansion थोड़े time के अंदर अपनी army को तयार कर रहा है साथ ही ऐसा लग रहा है कि वो Asian divine realm पर attack करना चाते हैं क्योंकि उनका Asian divine realm के साथ थोड़ा सा चुटपुट बार फियर चल रहा है जो दीरे दीरे टक रहा हो और fight में बदलता जा रहा है जो देखर जून कहता है यह सा यह कापी अदा आजीब लग रहा है ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई बड़ी बात नहीं रहे होते हैं और outer support भी दे रहे होते हैं जो देखकर जो अन्तुरंदी कहता situation बिलकुल भी साई direction पर नहीं चल रही है ता एक सू वर्ल्ड का attack तो पहले से ही decided है लेकिन इसमें अभी भी कुछ time की बात है जो यान के पास सबसे ज़्यादा जिस चीज की कमी थी बेसक कुछ चीजे हैं जेने time के साथ जो यान उनके उपर नहीं छोड़ सकता मतरब time की उपर नहीं छोड़ सकता जैसे की power और growth आखिरकार जो यान को जूची से world energy को बापस लेना है क्योंकि सेनेकसी world की world energy पहले ही डिवाइड हो चुकी है क्योंकि जो यान अपनी पाउर को जल्दी नहीं सुधार सकता इसलिए उसे world power को हासिल करके अपनी पाउर को सुधार ना होगा आखिरकार growth करने में time लगता है और जूची नगर इस level पर पहुँच पाया तो वो पहले से ही काफी अच्छा माना जा सकता था जूची न तुरंदी गया था मैंने कड़ी मेहनत की है लेकिन मैं कभी भी speed से success हासिल नहीं कर पाया कम से कम cultivation के present time की speed को देखते हुए जूची न टूरियलम के अंदर बचे वो time के अंदर motor level को break through करना भी भी मुस्किल होगा तब तक जब तक कि मैं जूची से word energy को बापस नहीं ले लेता साथी अब fight ने start होना सुरू कर दिया है और जूची ने अपना clone भेजा है मुझे लगता है कि उसे कुछ हजी महसूस हुआ होगा लेकिन वो अंधेरे में रहकर इसे महसूस कर रहा है क्या है एक खतरनाक fight की दस तक हो सकती है मेरे दरवाजे पर जोयान के senses पहले से ही उसे गलत feeling दे रहे होते हैं हाला कि अगर जोयान fight में जाता भी है तो एश्वेश नार्थ साउथ Empress की नजा हर जगह पर थी यहां तक ही Hunter God Palace में भी हाला कि जूची ने 8 Immortal Gods को भी वेजा था लेकिन जब तक उसने जोयान को नहीं देखा था वो एकदम confused था लेकिन जब उसने जोयान को देखा तो वो एकदम सौक हो गया क्योंकि एक जैसा चेहरा होना coincidence नहीं हो सकता लेकिन फिर भी जूची को अभी भी समझ नहीं आया था कि जोयान का ओरीजन आकिरकार क्यों है या फिर उसका जोयान के साथ किस तरीके का connection है इस चीज ने जूची को काफी हरान कर दिया होता है लेकिन जोयान के ओरीजन ने उसे पहले ही helpless महसूस कराया था और वो बस जोयान को खत्म करने के लिए कारवाही करना चाहता था लेकिन वो हमेशा एमप्रेस की situation से डरता था आकिर का उसे पता रहे कि जोयान की life को एमप्रेस प्रोटेक्ट कर रही और एमप्रेस के सामने जोयान की life को चीन पाना इंफॉसिबल था इसलिए जूची एक test के लिए आये था और जब उसने एमप्रेस को जोयान का पीछा करते हो देखा तो उसने पहले से ये thought छोड़ दिया था वो खास तोर पर देखना चाहता था कि क्या वो एक दोस्त के तोर पर जोयान के close आ सकता है और जोयान के बारे में और ज़्यादा चीज़े जान सकता है लेकिन ये unexpected था कि वो ऐसा नहीं कर सका यहां तक कि जोयान द्वारा उसके उपर सबसे पहले अटेक किया गया था और उसकी identity को एमप्रेस द्वारा recognize करके rebel कर दिया गया था जिसके कार्ण उसके लिए अब जोयान के close आ पाना करीब करीब नामुम्किन था हाला कि जोची जोयान के close तो नहीं आ सका लेकिन अब जब ये दौनों लोग ऐसी जगह पर थे तो वो जोयानों एमप्रेस के बारे में पता लगाने के लिए और अधिक तरीकों का और resources का use कर सकता था हाला कि अपने दम पर action करके enemy को डराना आसान है लेकिन उनमें से कई strong लोग हैं और अगर आप इन सभी power houses को इखटा करते हैं और एक game set करते हैं तो ये कोई बुरा थौट नहीं होगा कि एक strategy बना करी battle किया जाए दूसरी तरप young है यहाँ कहीं पर cross like करके बैठा हुआ होता है और उसके हाथ में जेड ओडन गायब हो जाता है और दो लड़कियों के हाथ में गिरता है यहाँ पर यह ऐसा लग रहा होता है कि परदे के पीछे से सब कुछ control कर रहा था यहाँ तक जो यान को भी नहीं पता था कि सेंजू की presence एक coincidence नहीं होती बलकि एक strategy होती है जिसके बाद यह जो दो लड़किया होती है देखती है कि जो यहान cultivate कर रहा है तो वो एक दूसरे को देखते हुए जो यहान के close जा रही होती है साथी इनकी beauty यह काफी beautiful और kind लग रही होती है लेकिन Empress की काति लाना नजने इन दोनों लड़कियों पर पड़ती है जो देखकर लड़कियां चौक गई होती है हाला कि उन्होंने इसे अपने चेहरे पड़ने दिखाया था आकिरकार यह भी old monster थी जो अनकी नत बरसों से जिंदा थी इसलिए उन्होंने अपने psychological emotions को control करना सीख लिया था तभी दोनों लड़किया साथ आते हुए कहती कि हम एक साथ चल सकते हैं तभी YouTube और Sanju एकदम चुप होते हैं जहां तक Sanju की बात होता है तो वो इन दोनों लड़कियों की तरफ देखता और फिने इग्नोर मार देता है क्योंकि उसने Empress को देख लिया तो और Empress के बाद अब इस दिल में कोई नहीं है दूसर यूटू obviously कुछ भी नहीं बोलेगा क्योंकि यहां बोलने की qualification उसके पास नहीं थी तभी Empress तुम्हारें तुरंती के थी तुम्हारे साथी कहां है साथी Empress की आखे काफी soft होती है और beauty इतनी beautiful की क्या बताए स्वर्गी की अपसरा Empress को देख ले तो सरमा जाए Empress बिलकुल परी की तरह लगरी होती है जो इन से बास कर रही थी दूसी तभी दोनों लड़किया काफी kind होकर उदासो कर नासु भात हुए कहती है हमारे सभी साथी युद्ध में मारे गए और उसके द्वारा मारे गए है और दोनों लड़किया kind होकर सैंजु की तरह फिसारा करती है जो देखकर सैंजु तुरंती गुस्ते सो गुर राता है सैंजु तुरंती कहता अगर वो लोग नहीं आये होते तो अभी आप खुसी से चिला रही होती है समझे? नई, तम नहीं समझे वो लोग आ गए थे और टाइम बेश्ट कर दिया था ना इनका नई भी टाइम की बजाए हाथ बेश्ट पे होते है जैसे ही सैंजु गुस्ते में चिलाता है दौनों लड़कियों की यांके लाल हो गई होती है और ये एमप्रेस के चाना की क्लोज आ जाती है तब ही एमप्रेस तुरंती कहती है चिंता मत करो मेरा पती बहुत अच्छा आदमी है जब वो जागेगा तो मैं तौना आए लिए उससे रिक्वेस्ट करूँगी और ये सैंगे तौन लड़कियों की तब देखती है तो दौन लड़किया जोर से अपना से इला देती कि बहुत बहुत थैंकियो दौन लड़कियों की तब देखता तो उसकी वोँ सिकुड गई होती है लेकिन वो कुछ नहीं कहता लेकिन उसके इंप्रेसंस ऐसा लग रहा था कि इन दौनों लड़कियों में कुछ तो गड़वड है हाला कि जोन की कल्टिवेशन के टाइम पे यह जगह बिलकुल भी पीसफुल नहीं होती हमेशा ऐसे लोग होते हैं जो यह मैसूस करते हैं कि यहाँ पे और भी हो रहा है और यहाँ पे और भी टीम है सैंजु अभी भी बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है साथ ही यहाँ पे सेंजू और यू तू ओ एक साथ मिलकर लंबी लंबी टीमों की लंका लगा रहे होते हैं अलग अलग जगह पर जाके लेकिन बाद सिर्फ इतनी होती कि बहुत कम क्वांटिटी में बहुत कमजोर लोग होते हैं जो हैं रिसूर्सिस की तलास मिला आये थे और ये लगवक कहा जा सकता है कि उस चोटे से टाइम के दो रन जो भी लोग यहां अपने लग को आजमाने के लाए थे वो अनलकीली नर्क की तरफ पहुँच गय होते हैं केबल कुछ ही लोग थे जो प्रिजन टाइम की सिचेशन को समझ सकते थे और बास्तों में इस जगह पर सर्वाइब कर सकते थे कमजोरों के लिए अपनी पावर को बढ़ाने के लिए ऐसी जगह बिलकुल भी नहीं है वो आपके दिल में बेचैनी पैदा करती है और आप इसे बरदास करने में कैपबल नहीं होते या तो आप लेडकियों के उपर कूंत पड़ते हैं या फिर फाइट में और इस टाइम के दोरान लोगों की कॉंटिटी धीरे धीरे बढ़ती जा रही होती है और अगर आप जंगल में चल रही हवा को देखे तो हवा में ब्लैड की स्मेल होती है जो कि ये साबित करने के लिए काफी होती है कि यहां की जो फाइट थी वो काफी कुरूल थी लेकिन अब्यसली ये चीज़ा लोगों को और भी ज़्यादा मोटिवेट करती है और अट्रैक्ट उसी टाइम पे लगबग एक दरजन प्लस लोग को मारने के बाद U2O और सैंजू भी पावरफुल एनिमी का सामड़ा करते हैं यहाँ पे दरजनों लोग होते हैं जिनमें एक सेकेंड श्टेप और दूसरा थाइड श्टेप एमपरेनर मोर्टल होते हैं दूसरा अब साथ आठ नाइन श्टार डावडी होते हैं जिन्होंने इने घेर रखा होता है हालकि इस ताम पे यह साथ आठ लोग बिल्कुल भी टाइम बरबाद नहीं करते हैं और सीधा यह उन दोनों के उपर अटेक कर देते हैं क्योंकि मौजूदा सिच्वेशन ऐसी थी तो उन लोगों के पास अब दो ही आप्सन थे या कि वो लोग डरेंगे या फिर लडेंगे तभी यूट्यो तुरंती कहता हट जाओ और अपने दाथ पीस्टों महसूस करता है कि जो सिच्वेशन थी उसमें कुछ गड़वड है हाला कि यह दोनों ही लोग आठ लोगों का सामना करे होते हैं जीत की जो पॉस्बिल्टी थी वो काफी कम थी यूट्यो ने अपनी उम्मीदें नहीं रखी होती किसी भी आउटर परसन पर तभी सैंज्यो तुरंती कहता है पीछे मत हटो मेरे साथ आओ क्या फर्क पड़ता है अगर जादा लोग है यह कौन सी बड़ी बात है अनसा कहते हो सैंज्यो तुरंती है भी जो हान रूलर को अपने कंदे से बाहर निकाल लेता है तभी यूट्यो तुरंती कहता है पहले पीछे हटते हैं उन में से बहुत सारे इसलिए एक टफ फाइट करने की कोई ज़रत नहीं क्योंकि अगर वो लोग हार भी जाते तो उनके पास पीछे अटने का टाइम होगा लेकिन हमारे पास नहीं तभी सैंज्यो तुरंती गएता है तो जाओ और किसी को बुला कर लाओ तब तक मैंने रोकता हूँ सैंज्यो की जो अब आज होती एकदम डीप और गुस्ते में भोच चला रहा होता है जो सुनकर यूट तो कोई भी टाइम और वक्त बरबाद नहीं करता और तेजी से पीछे की तरफ चला जाता है बलकि सैंज्यो की जो फाइटिंग कोई होती वो एकदम बौक ला रही होती है यहां तकि उसकी फियरलेस फाइटिंग इंटेंट भी इस टाइप पे बागी के फाइटिंग गौट पीछे आड़ गया होते के बल टू इस्टाइर एंपरर एमोर्टल लेवल के बंदे ने मोर्चा समाला होता है यहां पे दो टू इस्टेप एंपरर एमोर्टल लेवल के बंदे सूजैन से लड़ने के लिए तैयार होते हैं जबकि सूजैन एक थ्री इस्टाइप एंपरर एमोर्टल था जिसे दो सेकंड डिश्टेप के एमपरे इमोटल से निपटना पड़ रहा था हाला कि यह मुश्किल नहीं है लेकिन फिर भी सामने के जो दो बंदे थे उनकी भी पावर बीक नहीं होने वाली थी आखिरकर वो अगर पिजन टाइम के इस लेवल तक पहुँच सकते हैं तो उन्होंने भी अपने पीछे काफी हार्डवर किया होगा हाला कि सैंजू फिर भी उन दोनों को पीछे धकेले के लिए अपनी कम्प्लीट पावर का यूज़ का रहा होता है और ये परसन उस ग्रूप का सबसे श्ट्रॉंग परसन था जिसके पास सैंजू के एक क्वली पावर होती हानिक एमप्रारे मोटल लेवल के थर्ड इस्टेप की हालक ये सैंजू के जैसा ही लग रहा होता लेकिन इसकी जो फाइटिंग टेकनिक्स होती है वो काफी अलग थी सायाद ऐसा लग रहा था कि ये फिजिकल बोडी पर डिपेंड करता है साथी इसकी सकल सूरत भी सैंजू से अलग होती है इसकी हाइट लंबी नहीं होती है लेकिन इसका टेक काफी फास्ट होता है साथी ड्रेगन रोर की आवाज भी इसकी बोडी से सुनी जा सकती है साथी ये थार्ड इस्टेप लेविल के एमपरारे मोटल सैंजू को सप्रेस कर रहा होता है तब ही सेकेंड डेश्टेप के दो एंपर एमोर्टल लेविल के बंदे भी सेंजू का उपर अटेक कर देते हैं और इस टैम पे सेंजू के विल अपने दाथ पी सकता था वो तुरंत यहां पे अग रहते हैं वो ते उन तीन लोगों के अटेकों का सामना कर रहा होता है लेकिन इन तीनों की ही जो पावर होती वो काफी एक्स्ट्रा ओर्डिनरी होती और सेंजू की वाड़ी में लगातार घाव आ गए होते हैं और वो पीछे की तरह पहट रहा होता है इस टाम पे उसकी वाड़ी में बड़े छोटे काफी सारे कट होते हैं हाला कि उसकी फिजिकल वाड़ी काफी स्ट्राउंग थी लेकिन ये घाव फिर भी उसकी बाड़ी में दिखाई दे रहे थे हाला कि अमोर्टल पावर के कारण ये काफी जल्दी ठीक भी हो रहे होते हैं इसलिए ये तीनों लोग अभी भी सेंजू के खिलाब कुछ टाइम के अंदर तो कुछ भी नहीं कर सकते थे तभी एक बंदा तुरंदी कहता है ये टाइम है त्यांग यांग एट डिश्ट्रेक्शन फॉर्मेशन को एक्टिवेट करो और ये थाइड इस्टैप का एम्परार इमोर्टल लेविल का बंदा होता है जो बागी के अपने टटो से इस फॉर्मेशन को स्टार्ट करने के लिए कहता है जिन्होंने अब तक फाइट में पार्टिसिपेट नहीं किया था सथ इन तीनों लोगों ने भी सेंजू के साथ फाइट करतो एक फॉर्मेशन को चुपचाप अरेंज कर लिया होता है और इस टाम पे ये तीनों लोगों के एक पावरफुल एमोटल पावर के साथ फॉर्मेशन में गिर जाते हैं और तीनों लोगों के एमोटल पावर के फॉर्मेशन के साथ अचानक एक चमकदा लाइट एक साथ फूट पड़ती है जो की लाइटिंग स्टाइक से भी ज़्यादा तेज होती है और सीधा ही बैते हुए सैंजू की तरफ जाती है सैंजू तुरंती मैसूस करता है कि उसका जो लेफ्ट हैंड होता है वो गायब हो गया है और जाहिर सीधाती की लाइट की जो फर्स्ट रेज होती है वो केबल ट्रेलर होता है क्योंकि अंगले इपल अनिगिनत रेज सैंजू की तरफ बढ़ने लगती है और भले एमोर्टल लेवल के वोर्यर के पास स्ट्रॉंग रेकबरी पाबर हो अगर उसका कीमा बना दिया जाए तो वो किसी भी बंदे की कटिंग बोर्ड पर पड़ी हुई मचली बन जाएगा यहां तकी थाइड इस्टेप के एमोर्टल लेवल के हैविली इंजर्ड हो जाने के बाद उसकी एमोर्टिलीटी को खत्म किया जा सकता है यहां सैंजु कियांके चमाक उठी होती है और स्धिकोड गई होती है उसकी हाथ में अचानक यह एक लाइट ग्लो होती है और अचानक ही काफी सारी लाइट सील्ड कंडेंस हो जाती है इतना ही नहीं वो तुरंत यह एक गोल्डन पिल को निकाल कर उसे स्वैलो कर लेता और उसकी पूरी बाड़ी पे अचानक गोल्डन लाइन्स चमकने लगती है उसने यहां पे लगवाग अपने सभी अफर्ट को ट्राई कर लिया होता है दूसरी तरफ यह लाइट रेस काफी तेजी से उसकी तरफ बढ़ रही होती है और जैसे यह उसकी सील्ड से जाकर टकराती है यह सील्डें एक पल में ही तूट गई होती है इस टाइम पे सैंजू की भी अमोटल पाउर बढ़ गई होती है लेकिन आप इस लाइट को बिलकुल भी इग्नोर नहीं कर सकते थे लेकिन सैंजू ने इस रेस को काफी कम समझा था देखती ही देखती है जैसे यह लाइट उसकी बाड़ी को हिट करती है उसकी बाड़ी के टुकड़े हो गए होते हैं और हवा में केबल एक दिल रह गया होता है जो देखकर थार्ड इस टेप के एमपरे मोटर लेबल को उस बंदे के एक थौट के साथ एक लाइट और उसके हार्ट की तरफ बढ़ने लगती है बले ही सार्ट के सेटर होने के कारण सैंजू की मोट ना हो फिर भी कम से कम उसका पावर लेबल तो बहुत ज़्यादा गिर जाएगा साथ इस लाइट की स्पीड काफी आरा तेज होती है लेकिन जैसे ही ये इस हार्ट को क्रैक करने वाली होती है एक तेज सीटी की आवाद सुनाई देती है और हबा में फ्लेम से जलता हुआ एक जाएंट रूलर सैंजू के हार्ट के पास मढराने लगता है जैसे ही इस रूलर से वो लाइट जाकर टकराती है तो ऐसा लग रहा होता है कि इस रूलर को वो काट नहीं पा रही घंटा काट देगी उसमें हार्ट ओफ लेम दिखाई दे रही है सुकरकर अभी बीक फॉर्म में है श्ट्रॉंग फॉर्म में आ जाएगी पूरा खांदान पेल देगी दूसर अब थोले टाइम के अंदर ही सैंजू की फटी हुई बॉड़ी के टूटे हुए धागे होती है कास तौर पर वो तीन लोग जो की आपटर में खें सोज औरी हैं आosed प्लйक यह बृबरी के लघंए भी बने हो और हाइम ये लाइट आसानी से काट सकती थी लेकिन जी सीज़ने उन्ने चौका दिया दिया ता वह वास्तरा में यह आट ब्लैक रूलर के सामने ये लाइट विलकुल अनेफेक्टिव लग रही होती है और नुक तोड़ना तो दूर की बात यहां एक स्क्रेच भी नहीं किया गया था थार डिश्टेप का बंदा तुरंती कहता है यह किस तरीके का आर्टी क्राफ्ट है ऐसा थोड़ी होता है तुरंती कहता है कम स से कम इसे बहुत हार्ड होना चाहिए और कुल मिलाकर इसे ब्रेक करना बहुत कठें जिसके बाद वो तीनों लोग उस डाइरेक्शन पर देखते हैं जहां से ब्लैक रूलर आये था तो वो ब्लैक गोल्डन विंग के साथ एक फिगर को देखते हैं जयन यहां बीच हवा मे जब वो पहली बार जोयन को देख रहा था तीनों लोग एक साथ कहते हैं फाइटिंग गॉड ब्लैडी बास्टर्ड इस टाइम पर सेंजो जिसने पीछे की तरह अपक गोली मार दी होती वो अपनी बोड़ी को इस्टेवल करते हैं वो खुद पर हस रहा था क्योंकि पहले उसने भी यही रियक्ट किया था वो भी सेम बिलकुल इसी तरीके से अरोगेंट तरीके से यह तुरंती कहता है मुझे डर है कि यह बाद में समझ जाएंगे कि यह फाइटिंग गॉड नहीं पपा है पपा यह एक ऐसा बंदा है जो थार्ड श्टेप के एमपरेर मोटल ले सास उसे दिया था तभी जान गयता है गॉयान क्या तुम्हारा काम हो गया जन यह इन तीनों के इंप्रेशन को इग्नोर कर देता है जो यहां पर हैरान होते हैं लेकिन हस रहे होते हैं तभी एक आवाज आती है तीन सासो का टाइम देदो दूस्त अब यह जो तीनों लोग रेंज की गई जो फॉर्मेशन होती है अचानकि उसमें फ्लेक्चुेशन होता है और एक धमा का और उनकी फॉर्मेशन में फ्लेक्चुेशन होने लगता है साथी जिस फॉर्मेशन में यह फाइटिंग गॉड लेवल के जो वारियर होते हैं एक धमा का होता है फॉर्मेश होता है एकदम chaos में बदल चुका होता है और इनके अटेक उन्हीं के ऊपर अटेक करने लगे होते हैं यहां तक कि जैसे यह light on तीनों की body के आरपार होती है तो तीनों यह immortal लेवल के बंदों के हाथ पैर तूट चोके होते हैं हाला कि देखते ही देखते इनके टूटे हुए पैर कटे हुए हाथ तुरंती वापत से ग्रोवी हो जाते हैं लेकिन इस टाइम पिन का जो दिमाग होता है एकदम हैरान होता है यह तुरंती एक ठंडी फुस्फुसा हाट एक दूसे की तब देखते हुए करने लगे होते हैं साथ ही जब उन्होंने जो यान की तब देखा हो था तो उनकी आँकों में काफी जादा हैरानगी होती है और एक सौक क्योंकि वे नहीं जानते थे कि जॉयान नहीं यह कहते किया लेकर इस पश्टोर पर इसमें कुछ भी गलत नहीं किया गया था उनकी फॉर्मेशन ब्रेक हो गई थी इतनी जल्दी कि उन्हें पता भी नहीं चला और रियक्ट करने का मौका भी नहीं मिला यहां तक कि फाइटिंग गॉड तो इतने हैवी लिंजर हो गए थे कि उनके पास फाइट करने का भी टाइम नहीं था तब भी जॉयान कहता है कि तुम सभी लोग मनने को तयार हो जॉयान की अब आज काफी स्लो होती है दूसर तब तीनों ही लोगों के पास अब्यसलि थोड़ा दिमाग तो था आखिरकर यह लड़किया नहीं थे इन्हें पता था कि जो सामने का बंदा अगर इतनी इजीली फॉर्मेशन ब्रेक कर सकता है तो यह चीटी फाइटिंग गॉड तो नहीं होगी नहीं मतलब है भी तो हम नहीं मान सकते बलकि इसे एक बेहत मिस्टीरियस परसन होना चाहिए बात सिर्फ इतनी थी कि उनकी राय में जोयन की वाड़ी से निकलने वाला जो औरा था वो फाइटिंग गॉड का था तभी जो सेकंड इस्टेप एमपरेर मोटल लेविल का बंदा होता है वो तुरंती कहता बॉस आई ये लड़ने वाला फाइटिंग गॉड कुछ है अजीव नहीं लग रहा है हाला कि इसका औरा थोड़ा जीव है लेकिन मुझे लगता है इसे मारना मुश्किल नहीं होना चाहिए तभी इनका जो बॉस होता है वो थ्री स्टाप एमपरेर मोटल वो तुरंती कहता है इस बात तो तुम सही कह रहे हो जिसके बाद वो अपना हाथ उठा कर तुरंती कहता है पीछे हटो पीछे हटो पैक अप जो देखकर जो सेकंड इस्टाप एमपरेर मोटल होता वो हैरान हो गया होता है कि एक फाइटिंग गॉड हम तीन एमपरेर को डरा सकता है और पीछे हटने पर मजबूर कर सकता है कैसे अगर आउटर परसन के लोगों द्वारा इस चीज को देखा गया होता तो बास्तों में यह काफी अजीब सीन होता जोहान की आवाज काफी धीरे से निकलती है और बिना किसी और एको प्रेडियूस की होए जो यान के जो बढ़ड होते है एक दम हाड और कमिटेड होते है जो देखर वो बंदे तुरंदी कहता है मुझे पता है कि आप इजी नहीं है लेकिन अगर हम तीनों एक जोट हो जाए तो भले ही आप बहुत पावरफुल भी हो मुझे नहीं लगता कि आप हमें हरा पाएंगे जो सामने वाला बंदा होता है उसकी आब आज एक दम cold होती है जैसे वो चाहता है कि जोएन उससे डरे हाला कि उसे जोएन की real power नहीं पता थी लेकिन उसने भीत आजनी से कमजोरी दखाने के इमत नहीं की होती हाला कि बस जो यान आगे बढ़ने ही वाला होता है और उनके उपर एक्षन लेने ही वाला होता है कि तब ही जो अनचाना की भूहें चड़ाता और दूर से एक कोल लाइट आती है जो तुरंती उन तीनों में से एक बंदे को छेद देती है और टार्गेट आप बेसली बिलकुल हार्ट होता है उन पर घात लगाकर अटेक किया गया होता है जो देखकर में जो बंदा होता है वो तुरंती अपने एलेट वहेवियर को साइड में रखते हो तुरंती कहता है कौन है चारो तरब देख रहा होता है वो तुरंती कहता है हम पर घात लगाकर अटेक किया गया है तब ही इस टाइम पे ब्लैक मिश्ट से एक फिगर निकलती हुई दिखाई देती है जो बहुत तेजी से उन तीनों ही एमोटल वारियर्स की तरब बढ़ने लगती है जैसे कोई जानबर अंधेरे में सिकार के लिए निकला हो जैसे देखकर जुआन की आके सिक उड़ गई होती है वो बहार निकलने वाली फिगर को साप तोर पर देखता है जब जुआन ध्यान से देखता है तो यह कोई अजीव लोग नहीं होते आखेकर जुआन इनसे दो बार मिल चुका था और यह होते हैं ताइकसू वर्ड के दो टटे जो आए थे यहाँ पे एक साथ ही खटे होते ही यह तगड़े हटे कटे चिंता मत करो जुआन करेगा इनके भी दात खटे वावाव ठोको ताली ठोको लाइक जुआन तुरन दिगाता है ताइकसू वर्ड जुआन एकदम सर्प्राइज हो गया था उससे उम्मीद नहीं थी कि तैकसू वर्ड का इस्ट्रॉंग परसन अचानक ही यहाँ आ जाएगा और इसके लाबा आटेक का पहला टार्गेट जुआन नहीं बलकि तीन एमोर्टल लेवल के बंदे थे जो सोचकर जुआन कहता है कि ऐसा हो सकता है कि इन तीनों एमोर्टल लेवल के बंदों का इनके साथ कोई पुराना हिसाब किताब हो जुआन तुरंती पीछे अट कर थोड़ा सा ब्राउन मिष्ट में छिब गया होता है और जुआन यह देखकर डिसाइड करने में कैपबल था कि थाइडिश्टेप के जो बंदे थे उसकी आँको में हैरान और डर हुए इंप्रेसन होते है और वो यही कह रहा होता हमें एक दूसरे को नहीं जानते दूसरी तब ताइक सूबल्ड का बंदा कुछ सुनी नहीं रहा होता ऐसा लग रहा होता वो मारने के लिए चाहे कोई सिकायत हो या ना हो उसका मोटिफ सिर्फ मारना था जो देखकर जुआन की आँको में गुस्सा चागया होता है मारा सिकार छीन रिया है काके दो मिनेट रोक आता हूँ मैं पावर की गोली खाके जुआन सीधा एंप्रेस की तरफ देख रहा होता है जुआन समझ गया होता है कि एंप्रेस ने जो का था वही ये लोग कर रहे हैं ताइक सूवर्ड के वाइट गोड आर्मर पर ट्रेस्ट कर रहे हैं इसलों उनकी पावरफुल पावर एमोर्टल लेवल के पास पहुँच गई है और ये इन लोगों के एमोर्टल एसेंस को चुरा कर अपने आपको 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 अपको दूसरों के पावर को छीन देना है और अपने अंदर रख लेना है पिए लेकिन यहां पर एक ही क्यों दिखाि दे रहा है यहां तो दो होने चाहिए थे आखिरकर जब जोयान बांजियान इस्टार में था तब उसने दो लोगों को देखा था लेकिन अब के बल जोयान एक ही देख रहा होता है जिसने वाइड गौड आर्मर पहना हुआ होता है साती जोयान अभी भी कनफर्म नहीं कर पाया था कि क्या तैक्सूबर्ड का ये बंदा उन्हीं दोनों में से एक था जिसे जोयान पहले देखा था साती जोयान यहाँ पर थोड़ सा घबराया हुआ होता है साती इस टायम पर एक्सन लेने का उसका कोई भी रादा नहीं था भले ही तैक्सूबर्ड का आदमी सामने नहीं आया फिर भी वो एक्सन करेगा साती जोयान यह भी जानता थे कि ये बंदा काफी खतानाक है और अब इन तीनों ये मॉर्टल की जान इस बंदे के हाथ में होगी लेकिन जोयान यह देखना चाहता था कि तैक्सूबर्ड का ये आदमी कितना श्रॉंग है और अगर ये उनसे लड़ता है तो क्या वो उन्हें लणने का मौका देगा या उन्हें तुरंती मार देगा जोयान अभी विरुक रहा होता देखने के लिए उनके बीच की फाइट क्योंकि अगर केबल ये एक ही बंदा था तो जोयान के लिए एक अच्छा चांस हो सकता था उसे पकड़ कर उससे तैक्सूबर्ड की कुछ इंपोमेशन उगलवाने के लिए क्योंकि कुई जून से मिली हुए इंपोमेशन बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं थी और अगर आप सीधा ही तैक्सूबर्ड के लॉंडे को पकड़का उससे इंपोमेशन निकालते हैं तो ये एंपोमेशन एकदम क्लियर हो सकती है जिसके बाद जून सामने हो रही खतरनाक लड़ाई को देखता है तो सोचता है कि इस रेजिस्टेंस के साथ अगर ये फाइट होगी तो ये फाइट तुरंती खतम हो जाएग और जून ने सोचा ही था कि ये फाइट खतम हो जाती है और माहल एकदम सांत हो जाता है साथी इस बंदे का जो वाइड गौड आर्मर होता है वो पूरी तरीके से इसकी बॉड़ी को ढख लेता और बॉड़ी का हर एक पार्ट किलर बैपन में बदल जाता है वो अपने थोट के अकॉर्डिंग अपने बैपन्स को क्रियेट कर सकता है जोएन ने पहली बार अपनी आखों से वाइड गौड आर्मर की पावर को देखा था लेकिन इन तीनों को मारने के लिए बहुत तेजी इसने काम किया था यहां तक कि उसने यहां पे बिना किसी एक्स्टा चाल और एक्स्चेंज का यूज किया बगेर ही उन्हें मार दिया था जो देखकर जोएन तुरंती कहता पीछे हटो और वो तुरंती ब्राउन फॉग में डूप जाता है सैंजू हाला कि वो काफी बहादूर था लेकिन उसने तीन एमोटर लेवल के वर्स को अपनी जान गबाते होए देखा था जिन्होंने फाइड बैक तक नहीं की थी और उन्हें मिटा दिया गया था इस टाम पे उसकी पूरी बॉड़ी में ठंड़क फैल गई होती है पैर कापने लगे होते हैं और वो तुरंती पीछे हटने के लिए जोयन का पीछा करता है तब ही सैंजू तुरंती कहता है ऐसा लगता है कि वो पीछा कर रहा है हाला कि जोयन बहुत देजी से सबी को पीछे ले आया था लेकिन सैंजू ने अचानक ही कहा था जो सुनकर जोयान चौक जाता है जोयन तुरेंथी पलट कर पीछे की तरफ देखता है और अपनी spiritual power को चारो तरफ फैला देता है लेकिन जोयन फील करता है कि उसकी spiritual power उसे पकड़ने में capable नहीं थी लेकिन एक बात तो clear थी कि जोयन के पीछा नहीं कर रही थी लेकिन इन से बचने के लिए पीछे आना पड़ रहा था और इस टाइम पे ये चारो ही इनके target पे होते हैं तभी जोयन का आकड़ा चाना की stable हो जाता है और जोयन पीछे की तरफ रुक कर देखते हैं कहता भागने की कोई जात नहीं हम लोग घिरे हुए हैं जोयन की आकों के सामने अगंधेरा चा गया होता है तभी वो बंदा कहता है मतलब यू तुओ नहीं हम घिरे नहीं हैं इस परसन का target के बले इमोर्टल लोग हैं दूसी तरफ जोयन तुरंती चावतर आप अजीब नजरों से देख रहा होता है कि क्या यह possible है कि यह लोग एमोर्टल लेवल के बंदे को ही target कर रहे हैं तभी सेंजू कहता है क्या आप बास्तों में एक fighting god हैं आखिरकर सेंजू और यू तू जिसने जोयन की power देखी तो वो obviously समझ नहीं पा रहे थी कि जोयन की sleep power immortal level पर है या फिर fighting god level पर आखिरकर जोयन की body से निकलने वाला और अभी भी cable 80 star fighting god पर था और taxi world के इन लोगों के लिए ये बिल्कुल भी attractive नहीं था तभी सेंजू कहता है हमें अब आँगे क्या करना चाहिए साथ उसके cherry के impression काफी serious होते हैं हालकि उनके world के गिनने के बाद जैसे वो पलट कर जोयन की तरब देखते हैं और एक दम चिल कर रहा होता है जैसे इस fight से उसका कोई लेना देना ही ना हो तभी सेंजू तुरंती कहता है damn it वो काफी powerful है और situation इसनी ज़्यादा serious अगर हम alliance में भी सामिल हो जाएं तो भी हम उसके लिए opponent नहीं होंगे इसलिए अगर हम जिंदा रहना चाते हैं तो हमके बल अलग अलग भाग सकते हैं बरना हम सभी मारे जाएंगे उसकी हिम्मत यहाँ पर जोयान से सीधे बात करने की नहीं हो रही होती लेकिन वो देख सकता था कि जोयान कुन की परवार नहीं थी तो हो सकता है कि अपनी पर्व के साथ कुछ टाइम तक बचकर निकलना कैपबल हो सकता है लेकिन हमेशा के लिए यह पॉसिबल नहीं होगा इसलिए बैतर था कि जोयान के पास ही ठिके रहें और उम्मीद रखें हाला कि यू तो को एकीन नहीं था कि जोयान मदद करेगा या नहीं लेकिन भागने पर भी केबल मौथ ही थी और रुकने पर भी मौथ इसलिए वो केबल अपने आपको जोयान के लक के अकॉर्डिंग कर सकता था कि भाई मैं भाग भरो से हूँ दूर से एक रेट कलर की फिगर उनकी तरब भागती हुई दिखाई दे रही होती जो हर एक कदम पे 100 फीट दूर के डिस्टेंस को ट्रैबल कर रही होती है दूर सब इस टैम पे सेंजू के मूँ से बलड निकल रहा होता है लेकिन वो अपने आपको कंट्रोल करने के बाद समझ जाता है कि यहां से भागना इंपॉसिवल होगा तब ही सेंजू कहता है उस परसन की पाउर कम सकम फाइवेश टैप होगी हमारे लिए अलाइंस में सामिल होना ही एक मातर मौका है सेंजू को पता थे कि दोनों के बीच की पाउर में आप काफी बड़ा गैप है और वो उसे नहीं हरा पाएंगे इस दिल्वो सभी को मोटिवेट करता है फाइट के लिए साथ ही वो अचानकी जो यान की तरफ देखता लेकिन वो पाता है कि जो यान ने ना केबल उस पर ध्यान नहीं दिया बलकि एकदम साथती से बैठकर आखे बंद कर ली होती है हालक यहां पे सेंजू अपने दाथ पीस्ता उसे पता था कि अगर जो यान उनकी मदद करेगा तो यह जोन का अपना फैसला है और बिना कुछ कहीं जोन मदद करेगा लेकर जोन रेडी नहीं है